हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं कि हम लोग Tailwind CSS में margin, padding और स्पेस Customization कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले एक बेसिक सा एग्जांपल लेंगे margin और padding के लिए, उसको रन करके देखेंगे, समझेंगे कि चीज़ें कैसे काम कर रही हैं। आफ्टर दैट हम लोग margin और padding के लिए कुछ और क्लासेस को ऐड करेंगे सेम नेमिंग कन्वेंशन के साथ, और ये किसकी हेल्प से होगा, Customization की हेल्प से। अगेन हम लोग कुछ और क्लासेस को भी ऐड करेंगे margin और padding के लिए, बट यहाँ पे हम लोग डिफरेंट नेमिंग कन्वेंशन यूज़ करेंगे। ये नेमिंग कन्वेंशन क्या होता है इसके बारे में आपको यहाँ पे पता चल जाएगा, डोंट वरी। आफ्टर दैट हम लोग spacing वाले कॉन्सेप्ट को समझेंगे। spacing वाला कॉन्सेप्ट बेसिकली होता क्या है, प्रैक्टिकली भी करके दिखाऊंगा, थ्योरी मैं अभी बता देता हूँ। जो margin, padding, हाइट, विथ ऐसी जो साइज एंड स्पेस वाली चीज़ें होती है ना, इन सब के लिए एक साथ Customization कर देता है, राइट। सो काफ़ी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, इसको समझना। देन एक इंटरव्यू क्वेश्चन भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि मान लो आपको ओनली हाइट को कस्टमाइज करना है, राइट। जैसे मैंने आपको बताया कि spacing के साथ आप लोग बहुत सारी चीज़ों को एक साथ कस्टमाइज कर सकते हो, बट आप चाहते हो कि आपको बस ओनली हाइट वाली क्लासेस को कस्टमाइज करना है, तो वो कैसे कर पाओगे वो भी आपको इस पार्ट के अंदर पता चल जाएगा, ठीक है। अब हम लोग कोड पे चलते हैं और सबसे पहले एक न्यू फाइल क्रिएट करूंगा, इसका नाम रख लेता हूँ space customization dot H T M L. Then यहाँ पे एक बेसिक सा कोड लिखेंगे एंड देन यहाँ पे कर देता हूँ space customization with Tailwind C S S. All right, and जो ये एक्स्ट्रा हमारे मेटा टैग्स हैं इनको हटा देते हैं। देन एक लिंक टैग ऐड करेंगे हम लोग, let me add a link tag, और यहाँ पे डाल देंगे हमारी आउटपुट वाली CSS का पाथ, कूल। और यहाँ पे आपकी बिल्ड भी चलती रहनी चाहिए, इसके बारे में आपको पता, मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ। देन अच्छा एक काम कर लेते हैं ना, ताकि आपको चीज़ें एक साथ ही यहाँ पे दिखती रहें, मैं एक दो फाइल को भी ओपन करके रख लेता हूँ यहाँ पे, जैसे कि Tailwind, इस कॉन्फ़िग फाइल को भी ओपन करके रख लिया। देन हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा ऐसे स्पेस कर देते हैं, ऐसे थोड़ा सा साइड में कर देते हैं। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा आउटपुट वाली फाइल होगी इसको डिस्प्ले करवाएंगे। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको भी रन करता हूँ लाइव सर्वर के साथ, ये रन हुआ एंड देन इसको हम लोग यहाँ पे रख लेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे आउटपुट दिख जाएगा, यहाँ पे हमारी कोडिंग हो जाएगी, एक साथ ही आपको चीज़ें दिख जाएंगी, कूल। सो मैं यहाँ पे एक डिव बनाता हूँ और डिव के अंदर मैं यहाँ पे कुछ भी लिख लेता हूँ। लेट्स से कि मैंने लिख दिया यहाँ पे एप्पल लिख दिया अभी के लिए, और देन मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, क्लास ऐड करूँगा बीजी रेड और समथिंग। जैसे मैंने क्लास को ऐड करा तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो कलर आ गया। सो मैं इसका साइज़ भी बना देता हूँ अभी के लिए। साइज़ मैंने यहाँ पे बना दिया लेट से फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी टू होता है यहाँ पे, ठीक है, फिफ्टी टू कर लेते हैं। यहाँ पे साइज़ दिख गया, हमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देन मैं इसमें क्या चाहता हूँ कि थोड़ी सी एक margin ऐड कर दूँ, बिकॉज यहाँ पे बिल्कुल ये स्टार्टिंग से स्टार्ट हो रहा है ना यहाँ पे, तो मैं इसमें कुछ margin ऐड करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि एम ट्वेंटी कुछ मैंने margin ऐड कर दिया, ये यहाँ पे आ गया, बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं चाहता हूँ थोड़ी सी padding ऐड हो जाए ताकि ये नाम है ना थोड़ा सा सेंटर में आ जाए। तो मैं यहाँ पे सिंपली क्या करूँगा, पी ट्वेंटी ये भी ऐड कर देता हूँ। तो अब आप देख सकते हो ये नाम है वो सेंटर में आ गया। ये चीज़ें हमें बहुत अच्छे से पता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट मैं चाहता हूँ कि जो padding है ना ये बेसिकली आए 51 पिक्सल। तो मैंने यहाँ पे अगर आप पी ऐड करा, देन यहाँ पे टू लिखा ना, तो 20 है, 24 है, ठीक है, 21 है ही नहीं, और मैं 22 डालने की कोशिश करता हूँ तो है भी, वो भी नहीं है। तो मैं एक ऐसी क्लास ऐड करना चाहता हूँ जहाँ पे मैं पी ट्वेंटी टू को ऐड कर पाऊँ या फिर पी, पी ट्वेंटी वन को ऐड कर पाऊँ, ठीक है। उसके लिए आप लोग क्या करोगे, तो ठीक है, आ, पहले तो एक बार के लिए यहाँ पे 20 रहने देते हैं, और इसमें यहाँ पे देखो कितने यहाँ पे आ, आपका आर ई एम है, फाइव आर ई एम है, ठीक है, 80 पिक्सल। तो मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि सिक्स आर ई एम या फिर five point five R E M ऐसा कुछ आ जाए, ठीक है। सो इसके लिए आपको ध्यान होगा लास्ट पार्ट में हम लोगों ने यहाँ पे स्क्रीन के लिए Customization करा था। अगर ये आपको रखना है तो रख लो, हटाना है तो हटा लो, बस कुछ खास नहीं करना है इसके लिए। जैसे कि आपको padding चेंज करनी है तो यहाँ पे padding डालो एंड यहाँ पे अपनी क्लासेस को ऐड करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। सो जैसे कि आ, मैं एक एग्जांपल लेके बताता हूँ आपको, 21, राइट, तो हमको 21 ऐड करना था। सो मैं यहाँ पे ऐड करूँगा इस तरीके से 21, और यहाँ पे हम लोग डाल देंगे कुछ भी पिक्सल, जैसे कि यहाँ पे पिक्सल्स थे ना, अगर आपको पिक्सल के साथ ही खेलना है तो आप 81, 82 पिक्सल ऐड कर सकते हो, या फिर 5 या फिर 6 आर ई में ऐड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ सिक्स आर ई एम, ये मैंने ऐड कर दिया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ 2, और अब देखो यहाँ पे 1 का ऑप्शन भी आ रहा है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे 22 करता हूँ तो क्या हो गया, ऊपर आ गया, बिकॉज ये वाली क्लास अवेलेबल नहीं थी। अब 21 वाली क्लास पहले अवेलेबल नहीं थी बट मैंने बना दी। अब मैंने जैसे बना दी तो ये प्रॉपरली काम कर भी रही है, इस तरीके से आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग सेम नेमिंग कन्वेंशन के साथ क्लासेस बना सकते हो, ठीक है। अब से अच्छा, इसको अगर आप चाहो तो हटा दो यार, मन करे तो, बिकॉज जस्ट मैं आपको दिखाना चाहता था कि दो आप लोग Customization एक साथ कैसे कर सकते हो, तो इसलिए मैंने दिखा दिया। अदरवाइज इसको एक बार के लिए हटा दो। फॉर्मेट में कुछ है क्या? फॉर्मेट में तो कुछ खास नहीं है, ठीक है। इस तरीके से कर सकते हो। अब मान लो आपने ये कर दिया, अब आप 22 के लिए भी ऐड करना चाहते हो, ठीक है, 22 के लिए आ गए और यहाँ पे आपने कर दिया सिक्स पॉइंट फाइव आर ई एम, ठीक है, ये कर दिया। देन पहले जैसे आपको पता है कि 22 वाली क्लास काम नहीं कर रही थी, अब मैं यहाँ पे करता हूँ तो अभी 22 वाली क्लास काम कर रही है। अब ये पॉइंट के अंदर है तो आपको डिफरेंस समझ नहीं आ रहा होगा, तो मैं इसको यहाँ पे क्या करता हूँ थ्री आर ई एम कर देता हूँ। तो अभी आप देखो ये यहाँ पे आ गई। अब अगर मैं यहाँ पे 23 करूँगा तो इसके लिए क्लास है ही नहीं, तो ये नहीं चलेगी। ट्वेंटी, ट्वेंटी टू के लिए पहले क्लास नहीं थी, अब हमने बना दी जो काम कर रही है इस तरीके से, ठीक है। तो आप सेम नेमिंग कन्वेंशन से इस तरीके से क्लासेस बना सकते हो। अब सेम आप चाहो तो margin के लिए भी कर सकते हो, जैसे कि अभी के लिए मैं यहाँ पे margin ऐड कर देता हूँ, लेट्स से 21। अब 21 तो margin है ही नहीं ना हमारे पास, तो काम कैसे करेगा? तो इसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, margin और देन यहाँ पे करता हूँ लेट से ट्वेंटी वन, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग कितना करेंगे, सिक्स आर ई एम, because ये हम लोगों ने ऊपर भी डिफाइन, अब चाहो तो यहाँ पे फाइव भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी करके दिखा भी दूंगा, बट इस तरीके से काम करेगा। देखो अब ये यहाँ पे आ गया, अब मैं इसका चाहूँ तो यहाँ पे फाइव, तो ये फाइव पे काम करेगा। अब मैं यहाँ पे चाहता हूँ वन, तो ये वन पे भी काम करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे Customization कर सकते हैं। अब ट्वेंटी टू के लिए भी देख लेते हैं, ठीक है। और अभी मैं ट्वेंटी टू के लिए क्लास ऐड करता हूँ, जो margin है वो, तो अब ये आ, कितनी है यहाँ पे, थ्री है ना, हाँ, तो थ्री के हिसाब से काम कर रही है। कूल। और अगर इसको चेंज करना चाहते हो, जैसे कि आप इसको चाहते हो कि आप इसको टेन करना चाहते हो तो टेन कर दो, तो ये देखो ये यहाँ पे उठ के आ गई है, ठीक है। अब थ्री करोगे तो ये थर्टीन कर दिया, तो यहाँ पे थ्री के साथ में यहाँ पे आके कूल। ये हमने बेसिक चीज़ें समझ ली। अब एक चीज़ ये है कि आर ई एम में तो कर दिया, बट आप चाहते हो यार आर ई एम में मज़ा नहीं आ रहा, मैं इनको पिक्सल में करना चाहता हूँ, तो कैसे कर सकते हो? बहुत ही सिंपल है। मान लो आप यहाँ पे एट पिक्सल करना चाहते हो, ठीक है, तो आप कैसे करोगे? तो सिंपली पहले तो ये देखो एट के लिए क्लास है क्या, पी एट के लिए तो क्लास है हमारे पास, किसके लिए क्लास नहीं है, थर्टीन के लिए क्लास नहीं है यहाँ पे, ठीक है। जस्ट अब नाम कुछ भी रख सकते हो, मैं आपको बता दूंगा अलग से भी, बट थर्टीन के लिए करना चाहते हो सेम नेमिंग कन्वेंशन तो वो भी कर सकते हो। मैं सबसे पहले यहाँ पे लगाता हूँ पी थर्टीन, कुछ भी नहीं है, ये ऊपर चला गया। अब यहाँ पे आके padding में लगाता हूँ थर्टीन, पी नहीं लिखना आपको, थर्टीन लिखना है ओनली, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। और देन यहाँ पे आके लिखोगे थर्टीन पिक्सल, पिक्स कर दिया लास्ट में, तो ये पिक्सल के हिसाब से काम करेगा, ठीक है। अब आपने एक सौ तीस कर दिया तो एक सौ तीस पिक्सल के हिसाब से, बिकॉज साइज भी काफ़ी बड़ा हो गया ना, और दो सौ कर दोगे तो दो सौ पिक्सल के हिसाब से काम करेगा वो। देर वी गो, कूल। आगे बात समझ में, वापस मैं इसको थर्टीन कर देता हूँ। एंड सेम आप margin चाहो तो इसके लिए भी कर सकते हो, जैसे कि आपने margin करना है सेम तो वो भी कर सकते हो। अब यहाँ पे एम थर्टीन लगा दो तो ये थर्टीन पिक्सल के हिसाब से दिखाएगा, ठीक है। अब अगेन इसमें भी चेंज करोगे, वन थर्टी कर दोगे तो कहीं और भाग जाएगा। कूल, नाइस, ठीक है। अब एक चीज़ और नहीं सीखते हैं, आप बोल रहे हो कि यार मुझे एट पिक्सल के लिए क्लास लगानी है, बट अगर मैं यहाँ पे padding में आता हूँ ना तो ऑलरेडी एक क्लास है यहाँ पे पी एट के नाम से, ठीक है, पी एट के नाम से है यहाँ पे। तो मैं चाहता हूँ कि मैं अलग से खुद की क्लास बनाऊँ। अगर मैं जैसे पी एट करता हूँ तो इसने अपने हिसाब से आठ आर एम के हिसाब से इसने साइज दे दिया यहाँ पे। तो आप चाहते हो कि यार नहीं मैं एट पिक्सल के लिए खुद की क्लास बनाना चाहता हूँ, तो वो कैसे करूँ? बहुत ही सिंपल है, आप यहाँ पे कोई भी नाम दे दो क्लास का, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे आपने दे दिया यहाँ पे लिख के पी एक्स एट, ठीक है, और यहाँ पे उसकी कोई भी वैल्यू डाल दी, जैसे आपने डाल दी यहाँ पे एट पिक्सल, ठीक है। तो अब आप इस क्लास को वैसे कैसे एक्सेस करोगे? पहले पी, बिकॉज padding आएगी, उसके बाद में पी एक्स जो आपने यहाँ पे लिखा है, पहले तो पी डालना पड़ेगा padding के लिए, देन पी एक्स एट, तो वो काम करेगी। आ, जैसे कि मैं यहाँ पे कर देता हूँ पी पी एक्स एट, देखो इसका खुद से आ, वो भी आने लग गया, सजेशन भी आने लग गया। एंड there we go, यहाँ पे आ गया एट पिक्सल आपको दिख रहा है यहाँ से। और अगर आप इसको नहीं, यहाँ से इसको उड़ा दोगे तो ये चीज़ काम नहीं करेगी, आप देख सकते हो बिल्कुल टॉप पे चला गया, ठीक है। अब क्या मैं इस क्लास को ओनली padding के लिए यूज़ कर सकता हूँ, padding टॉप वगैरह के लिए भी यूज़ कर, जो आपका मन करे। जैसे आपने यहाँ पे क्लास यूज़ करी ट्वेंटी वन, तो आप इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हो पी टॉप ट्वेंटी वन, तो ये टॉप से ट्वेंटी वन दे देगी आपको, ठीक है। पी bottom twenty two, twenty two वाली भी क्लास बनाई है ना, तो आपको ये bottom से ट्वेंटी वन दे देगी, ठीक है। और आपने ये कौन सी क्लास बनाई है, एक पी एक्स एट के नाम से, तो ये भी कर सकते हो, पी लेफ्ट से रखनी है आपको, ठीक है, पी लेफ्ट एंड then क्या था इसमें पी एक्स ट्वेंटी एट, इस तरीके से। तो यहाँ पे एट ऑलरेडी एट ही है, तो ये एट आपको दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। इसको हटा दोगे, अगर आपको ये चेक करना है तो इन दोनों को हटा दो एक बार के लिए, ये ऊपर चला गया। Then यहाँ पे लिखो P left P X eight, तो अब आपको बस इधर इधर से दिख गई padding. ऑल राइट, सेम आप margin के साथ भी कर सकते हो अगर आपको margin यूज़ करना है। जैसे कि अभी margin हमारे पास नॉर्मल हम लोगों ने margin ले रखा है, ठीक है, थर्टीन, मैं ट्वेंटी वन लगाता हूँ तो इतना margin आ गया हमारे पास। ट्वेंटी वन में क्या लगा रखा है हम लोगों ने, one R E M, three R E M, twenty two वाला ले लेता हूँ मैं, थोड़ा सा बेटर व्यू आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया। बट आप चाहते हो कि ये margin है ना, ये वाली क्लास जो आपने बनाई है, ये आप बस लेफ्ट से यूज़ करना चाहते हो, टॉप से यूज़ नहीं करना चाहते, तो सिंपली क्या करना है उसके लिए, यहाँ पे लिखो एम एल ट्वेंटी टू, यहाँ पे भी क्लास अवेलेबल है, एंड there we go. ये तो किसी भी साइज़ के लिए नहीं आया। अच्छा ये क्लास हमने मिक्स कर दी ना, तो कैसे आएगा, हाँ अब आना चाहिए, रिफ्रेश करके देखता हूँ। हाँ अब देखो अब आ गया यहाँ पे, ठीक है। इसको टॉप से यूज़ करना चाहते हो तो टॉप टी यूज़ कर लो, then ये टॉप से आ गया, ठीक है। जिस भी साइज से आप इसको यूज़ करना चाहते हो कर सकते हो। बस आपको पहले क्या लगाना है, जो भी आपका, जैसे कि टोटल margin लगानी तो एम लगा दो, टॉप से लगानी तो एम टी लगा दो, लेफ्ट से लगानी है तो एम एल लगा दो, एम हाँ एल लगा दो, राइट से लगानी तो एम आर लगा दो, bottom से करनी है तो एम बी लगा दो। कूल, आई समझ में बात, ठीक है। अब एक चीज़ है यार, <clears throat> मैंने margin के लिए अलग से बना दी, padding के लिए अलग से बना दी। अब मान लो मैं हाइट के लिए बनाना चाहता हूँ, तो क्या कर सकता हूँ हाइट के लिए? बिल्कुल हाँ, अब आप यहाँ पे हाइट के लिए करोगे, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि इसकी जो हाइट है ना, वो भी मैं खुद की कुछ मैनुअली डिफाइन करूँ। अब सबसे पहले इसकी विथ कर देता हूँ मैं, जो नॉर्मल विथ होती है, जैसे कि मैंने विथ कर दी, विथ कर दी यहाँ पे फिफ्टी टू, ठीक है। हाइट इसकी कुछ भी नहीं है, और मैं चाहता हूँ सबसे पहले मैंने इसकी हाइट दी, हाइट थर्टी टू ये दे दी मैंने, तो यहाँ पे मुझे हाइट दिख गई, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही। कूल, थोड़ा सा इसको इधर करूँ, होगा ये, हम्म ठीक है, अभी आपको थोड़ा सा स्पेस दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। सो ये हमने हाइट दे दी, बट मैं चाहता हूँ कि जो ये हाइट का है ना 32 है, मैं यहाँ पे 31 ऐड करना चाहता हूँ, या फिर कुछ और ऐसी क्लास ऐड करना चाहता हूँ जो यहाँ पे नहीं है, ठीक है। 31 ऐड करनी है, अब मैंने 31 ऐड करी तो कुछ है ही नहीं, यहाँ पे आ गया। तो अब आपको सिंपली यहाँ पे 31 के लिए क्लास डिफाइन ऐड करनी पड़ेगी, और यहाँ पे आपको एच थर्टी वन डिफाइन करने की जरूरत नहीं है, एच अपने आप ले लेगा वो, आपको बस डिफाइन करना है 31, और 31 में कितने पिक्सल वगैरह, कितने आर ई एम देना चाहते हो। जैसे कि आप एक बार मना है कि आपका 100 पिक्सल देना चाहते हो तो 100 पिक्सल दे दो एंड देयर वी गो, ये 100 पिक्सल ही है। अब आप कैसे मान लोगे 100 पिक्सल है, इसको 200 करके देख लो, ये डबल हो गई, 300 करके देख लो, ये ट्रिपल हो गई, ठीक है। अब चाहते हो कि ठीक है ये तो क्लास है, बढ़िया है, हो गई। अब मैं चाहता हूँ कि एक और है मेरे पास क्लास यहाँ पे 35 से, 35 से बनाना चाहता हूँ, और इसको मैं देना चाहता हूँ यहाँ पे let's say four R E M ये देना चाहते हो आप। तो इसके लिए क्या करोगे, यहाँ पे आओ एंड देन यहाँ पे, बिकॉज क्लास तो हमने बना दी, बस 35 लगा दो एंड देयर वी गो, इतना होता है आर ई एम। 40 कर दोगे तो ये खूब सारा हो जाएगा, इतना बढ़ गया, ये देख सकते हो आप, ठीक है। और 10 कर दोगे तो जितना होना चाहिए उतना हो जाएगा। कूल, इस तरीके से आप लोग हाइट के लिए भी खुद से क्लासेस बना सकते हो। अब बात आती है जो हमें यहाँ पे बात करनी है spacing के बारे में। देखो अब ऐसे तो हर एक चीज़ के लिए कैसे देंगे, पहले padding के लिए दो, फिर margin के लिए, फिर हाइट के लिए, बड़ी सारी चीज़ें होती है साइज एंड spacing वाली। बेटर ये है कि ये ना इन सबको हटा दो आप, कोई ज़रूरत नहीं है इनकी, इन सबको हटा दो। देन यहाँ पे padding के लिए कर दो सिंपली spacing, और जैसे ही यहाँ पे आप यूज़ करोगे spacing, देन बेसिकली क्या होगा, हर एक चीज़ के लिए अपने आप से क्लासेस बन जाएंगी। जैसे कि यहाँ पे 21 था, ठीक है, तो अब ये 21 क्लासेस है, हाइट के लिए बन गई, विथ के लिए बन गई, margin के लिए बन गई, padding के लिए बन गई। अब मैं इसको यूज़ करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। सबसे पहले सारी सारी क्लासेस को मैं यहाँ से उड़ा देता हूँ, तो यहाँ पे मुझे कुछ ऐसा दिख रहा है। देन मैं यहाँ पे लिखता हूँ हाइट 21, पहले हाइट 21 क्लास थी नहीं, अगर मैं इसको हटा देता हूँ एक बार के लिए यहाँ से, और यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ एच टू लिखता हूँ, तो 20 है, 22 है, 21 तो है नहीं, बट अगर फिर भी मैं फोर्सफुली देने की कोशिश करता हूँ कोई इंपैक्ट ही नहीं आ रहा, राइट। मैं वापस से लगाता हूँ, अब देखो अब इसकी हाइट बन गई है, और अब मैं यहाँ पे आके एच ट्वेंटी लिखता हूँ तो मुझे इसका सजेशन भी दिख रहा है, ठीक है। इस तरीके से बना सकते हो आप। अब देन आप इसकी विथ भी देना चाहते हो, विथ 21 ही देना चाहते हो इसके हिसाब से, तो इसी क्लास के हिसाब से, तो वो भी आ गई। अब padding भी देना चाहते हो इसके हिसाब से, padding 21, तो ये padding भी आ गई। अब इसके हिसाब से margin भी देना चाहते हो 21, तो इसका margin भी आ गया। हर एक चीज़ बन गया। margin क्यों नहीं आया इसको, रिफ्रेश करना पड़ेगा क्या? हाँ रिफ्रेश करना पड़ेगा। देन देखो इसका margin भी आ गया, ठीक है। अब आप इसके हिसाब से, ये तो नॉर्मल क्लासेस हो गई, ठीक है। और अब आप चाहते हो खुद से कस्टमाइज एक क्लास देना चाहते हो जिसका नाम आपने रख दिया लेट से केटी रख दिया, बिल्कुल ही अलग नाम रख दिया, और केटी हंड्रेड में देना चाहते हो कि हंड्रेड पिक्सल वाली चीज़ें चल जाएं, जैसे ये भी वैसे काम करेंगी जो मैंने आपको बता दी यहाँ पे कि जो एक अलग ही, ये तो हमारी सेम नेमिंग कन्वेंशन वाली हो गई, ये दो बिना नेमिंग कन्वेंशन वाली होगी, जिसमें आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे। एंड then के टी हंड्रेड में कर देता हूँ हंड्रेड पिक्सल, ये कर देता हूँ, ठीक है। अब पी एक्स रखना चाहो तो वो भी रख सकते हो, पी एस पी एक्स रख लो, ये थोड़ा बेटर है यहाँ पे, ठीक है। अब पी एक्स हंड्रेड ना हर किसी के साथ काम करेगी, margin padding height height width सब के लिए। तो मैं इन सबको एक बार, अच्छा ये पड़ा रहने देते हैं ऊपर, यहाँ पे कर लेते हैं एक और, यहाँ पे कर देता हूँ एप्पल बनाना कर दूँ क्या, यहाँ पे बनाना कर दिया हमने। सबसे पहले सारी की सारी चीज़ें हटा दी मैंने, एंड then एक एक चीज़ को ऐड करना स्टार्ट करता हूँ। हाइट हंड्रेड पिक्सल, देखो ये अपने आप आ गया ना हाइट के साथ, तो इसकी मैंने हाइट दे दी। अब मैं चाहता हूँ इसकी मैं margin दूँ बस लेफ्ट साइड से, ठीक है, margin left हंड्रेड पिक्सल, देखो ये यहाँ से आ गई। अब मैं चाहता हूँ कि margin राइट से दूँ इसका, margin राइट हंड्रेड पिक्सल, तो ये दे दिया। बट मैं चाहता हूँ कि चारों तरफ से दूँ, तो सिंपली कुछ नहीं करना मुझे, यहाँ पे करना है एम हंड्रेड पिक्सल, तो ये चारों तरफ से इसकी हाइट यहाँ पे आ गया, ठीक है। देन उसके बाद में आपने हाइट दी, आप इसकी विथ देना चाहते हो तो यहाँ पे डाल दो विथ, और यहाँ पे डाल दो हंड्रेड पिक्सल, तो इसकी विथ है ये हंड्रेड पिक्सल की ही बन गई, ठीक है। तो इस तरीके से, अच्छा padding देनी है, padding भी दे सकते हो, padding हंड्रेड पिक्सल, तो इस तरीके से ये यहाँ पे आ गया, राइट। सो इस तरीके से आप लोग खुद की क्लासेस को बना सकते हो, same naming convention, different naming convention, जो भी चीज़ें थी हम लोगों ने यहाँ पे कवर कर ली हैं। इसमें कुछ डाउट कंफ्यूजन है मुझे कमेंट सेक्शन में पूछो, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना, ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, बट इससे मुझे बहुत वैल्यू मिलती है, सो प्लीज़ डू दैट. और uh, ये मेरा गूगल और जीपे का डोनेशन नंबर अगर आप लोगों को डोनेशन करना है तो। Thanks guys.